FC Barcelona 4 Intercity club football 3। इस स्कोर लाइन को देख के बार्सिलोना फैंस को खुश होना चाहिए या फिर चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। तो भाई थर्ड डिवीजन की टीम जिसमें बार्सिलोना की बी टीम बारसा एटलेटिको खेलती है, उसमें भी जो टीम रेलीगेशन जोन में हो, 16th position पे रेलीगेशन जोन में है, उससे आप एक्स्ट्रा टाइम में 4-3 से जीतते हो। तो ये क्या डिफाइन करता है कि आपकी इतनी वाहियात परफॉर्मेंस रही है या फिर आप एक विन को सेलिब्रेट कर रहे हो कि आप नेक्स्ट राउंड में पहुंच चुके हो। तो इन सब के बारे में आज हम डिस्कस जरूर करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं लाइनअप से। तो लाइनअप आज जावी ने थोड़ी सी सेंसिबल उतारी थी मेरे हिसाब से, एंड जो हमारे करण अर्जुन थे उसको हमने वापस फिर से देख लिया फाइनली, जो हम इस सीजन से सभी बार्सिलोना फैंस देखना चाहते थे। तो हमारे कुंडे भाई साहब एंड Araujo ने as a centre back pair Barca के लिए स्टार्ट किया और जो सभी बारसा फैंस की इस सीजन के स्टार्टिंग से तमन्ना थी वो फाइनली वहां पे पूरी की जावी ने। ऑब्वियसली गोल लाइन पे इनाकी पेनिया को मौका मिला था, उसका कॉन्ट्रैक्ट भी एक्सटेंड हुआ है, उसको कल ही रजिस्टर किया कैसे भी करके और 13 नंबर की जर्सी पकड़ा दी और उसने भी स्टार्ट किया। उसके परफॉर्मेंस की भी बात करेंगे। उसके बाद फुल बैक्स पे जोर्डी अल्बा को खिलाना बनता था क्योंकि नेक्स्ट मैच वो नहीं खेल रहा है, एटलेटिको वाला सस्पेंडेड है। एंड राइट साइड पे फाइनली हेक्टर बेलेरिन को मौका दे दिया गया, तो वो भी उसने भी स्टार्ट किया। तो बैकलाइन सही थी मेरे हिसाब से। मिडफील्ड में भी I think थोड़ी सी सरप्राइजिंग थी, लेकिन सही चुनी थी I think Xavi ने कि pablo torre को फाइनली मौका मिल गया एंड उसके परफॉर्मेंस की भी बात करते हैं। बुस्केट को भी मौका देना बनता था क्योंकि आपने Frenkie de Jong, Pedri and Gavi को मतलब आपके फर्स्ट चॉइस बन चुके हैं एंड बुस्केट को आपने यहाँ पे मिनट्स देने थे तो बुस्केट ने भी स्टार्ट किया और केसी को भी फाइनली मिनट्स मिल गए। और फ्रंट लाइन भी इंटरेस्टिंग थी, Memphis Depay, Ferran Torres and Ousmane Dembele. तो इस फ्रंट लाइन के साथ जावी उतरा था। लाइनअप से मैं थोड़ा सा मतलब ऐसा नहीं था कि नाराज था, लेकिन सही लाइनअप थी I think. Front line में आप ansu fati और उसको खिला सकते हैं, लेकिन मैं अंडरस्टैंड करता हूँ कि मेम्फिस को भी मिनट्स नहीं मिले थे और फेरान को भी ज़रूरी है मिनट्स, तो और Dembele भी थोड़ी सी रिदम लेक कर रहा था हमने देखा, तो I think सही था। तो lineup is well and good. Now let's move on to the performance. भाई साहब मतलब आप देखिए कि intercity के सामने इस तरह की परफॉर्मेंस देना और भाई इनइफेक्टिवनेस, ये मतलब ये शब्द बारसा के साथ जुड़ चुका है। I think आप अगर किसी मैच में 29 शॉट्स लेते हो तो भाई वो दिखाता है कि, और उसमें से सिर्फ आप 4 ही कन्वर्ट कर पाते हो, उसमें से एक सेट पीस वाला था भाई Araujo का जो पहला भाई गोल आया, भाई साहब क्या हेडर मारा है उसने, मतलब आते ही 4th minute में जिस तरह से वो हेडर से, और pablo torre का बेहतरीन क्रॉस था भाई वो, एंड जिस तरह से उसने कॉर्नर वहां पे दिया क्रॉस, बेहतरीन पिन पॉइंटेड, एंड जिस तरह से भाई Araujo ने जो थोड़ा सा मूवमेंट बना के जिस तरह से हेडर मारा भाई, उसने अपना अराइवल जो कमबैक है वो वहाँ पे मतलब नोटिस करवा दिया। और फर्स्ट हाफ में जो एक गोल लाइन क्लियरेंस भाई Araujo ने किया था, वो जो मतलब ओरियल सोलविल ने जो रन बनाया था और इनाकी पेनिया को बीट किया और उसके बाद शॉट लिया, लेकिन भाई साहब Araujo का रन, भाई साहब he is a beast भाई, he is our best centre back without a doubt for me. Araujo भाई साहब उसकी हमें जरूरत है इस सीजन में, let's hope कि वो आगे इंजर्ड ना हो। जिस तरह से उसने इस मैच में भी परफॉर्मेंस दिया है, बेहतरीन परफॉर्मेंस भाई Araujo की। आप बोलेंगे कि फिर कैसे 4 गोल खा लिए, भाई उसको सब्स्टिट्यूट कर दिया गया था 68 मिनट पे, और उसके बाद जो हमारे और बच्चे थे जिसकी मैं बात करूंगा आगे, वो आए थे। तो भाई जब तक Araujo खेला, Araujo एंड कुंडे की पेयरिंग भाई हाफ लाइन से भी आगे भाई, इतनी हाई लाइन कौन खेलता है। लेकिन I think वो एज अ ड्रिल भी आप देख सकते हैं कि इस मैच में थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट भी जावी ने किया हो कि आप थोड़ा सा हाई लाइन खेलो और वहां पे अगर आप टफ सिचुएशन में आते हो तो कैसे हैंडल करते हो। तो कुंडे एंड Araujo की सेंटर बैक मेरे को अच्छी लगी to be honest guys, and मजा आया देख के उसको। तो भाई Araujo टू सैल्यूट भाई, वो क्या कमबैक किया है। कुंडे ने भी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है मेरे हिसाब से। इनाकी पेन्या ने मेरे को थोड़ा सा डिसअपॉइंट किया है। एक आध जो गोल था वो रोक सकता था, पर्टिकुलरली जो उसने तीसरा गोल मारा है I think वहाँ पे थोड़ा सा अपना वो क्या बोलते हैं कि as a keeper I think रोकना चाहिए था, लेकिन कोई नहीं, चलो वो आगे भी मतलब लर्न करेगा तो उसकी वो कोई बात नहीं है। हेक्टर बेलेरिन मैं बोलूँगा अच्छा दिखा मेरे को, मतलब ऐसा नहीं कि वो फुल था, सही सही खेला उसने, क्रॉसेस भी एक आध दो अच्छे डाले तो उसका उससे भी मेरे को दिक्कत नहीं है। उसके अलावा I think Jordi Alba सही खेला, उसका जो एक्सपेक्टेड था वही खेला उससे भी। मिडफील्ड की बात करें, Pablo Torre is a shining star भाई, 60 मिनट वो खेला, मेरे को समझ में नहीं आया कि उसको क्यों आपने सब्स्टिट्यूट कर दिया। 4 चांसेस क्रिएट किए, एक असिस्ट दिया भाई, उससे बढ़िया क्या हुआ। और आपका फर्स्ट हाफ में सबसे ब्राइट प्लेयर अगर कोई दिख रहा था तो ये सिर्फ था pablo torre भाई साहब। उसकी मतलब जो अब देखिए कि पासिंग है, सब कुछ है, I think बेहतरीन है, सिर्फ वो एक लैक करता है फिजिकलिटी। I think अगर थोड़ी सी फिजिकलिटी इंप्रूव कर लेता है तो I think he is a more of 8 and 10 का मिक्सचर से, जो आपको एक थोड़ा सा इन्वर्टर से ज़्यादा वो आप बोल सकते हो कि थोड़ा सा और ज़्यादा अटैकिंग मिडफील्डर है मेरे हिसाब से, कि जिस तरह से उसकी इंस्टिंक्ट है और भाई बॉक्स के अंदर भी, और जिस तरह से वो शॉट टेकिंग एबिलिटी है, I think he will be really really useful. और I think La Liga में सिर्फ वो 13 मिनट खेला है, तो I think it's a criminal to give that less amount of time match minute to Pablo Torre भाई, he deserve more, he deserve more. The way he played I think absolutely brilliant. तो भाई Pablo Torre has been bright bright bright. Busquets अच्छा खेला भाई। केसी का भाई आज I think Xavi ने उसके रोल को ही आज किस तरह से डिफाइन किया था मेरे को समझ नहीं आया, सेकंड स्ट्राइकर या फिर जो, लेकिन वो भाई ओ फुल खेल रहा था भाई, मतलब उसको उसमें उसकी गलती नहीं है। I think जो पोजीशन पे वो जावी उसको बोला था I think वहां पे उस तरह से वो इफेक्टिव नहीं हो पाया, लेकिन ओवरऑल आप देखिए तो ऐसी कोई बड़ी गलती भी उसने नहीं की है, तो उससे भी मैं उतना ज़्यादा नाराज़ नहीं हूँ। उसके बाद फ्रंट लाइन देखे भाई, तो Dembele ने नो डाउट सेकंड हाफ में गोल कर दिया, लेकिन फर्स्ट हाफ में I think आप देखिए फिर से वो सेम दिक्कत की ड्रिबल पास कर दे, फिर शॉर्ट डिसीजन मेकिंग में या फिर पास डिसीजन मेकिंग में फिर से वही हमें देखने को मिला, तो वो वाली बात है। लेकिन स्कोर शीट में आने से I think थोड़ा सा वो जो चिप करके गोल मारा बेहतरीन गोल था, एंड I think थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा। Ferran Torres I think is the worst player in this match मेरे हिसाब से। फेरान टोरेस ने भाई मतलब उस बंदे को क्या हो गया है, and I think he has to improve his game भाई, अदरवाइज I think हमको उसको बेच देना चाहिए भाई, क्योंकि इस तरह के परफॉर्मेंस अब आप उसका कॉन्फिडेंस ही नहीं है। आप देखिए उसकी डिसीजन मेकिंग या फिर उसका मूवमेंट देखिए, उसका फर्स्ट टच देखिए, अब उसको कॉन्फिडेंस ही नहीं है। तो I think Ferran Torres has been awful. Memphis Depay ठीक ठाक क्या खेला, मतलब उतना ज़्यादा आप अच्छा भी नहीं बोलेंगे, उतना ज़्यादा बुरा भी नहीं बोलेंगे, तो उसका भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा। अगर सब्स्टिट्यूट की बात करें तो गावी को मौका मिला था, तो I think Gavi as always भाई ब्रिलियंट, उसको भी 68 मिनट में लाया गया था तो उसने भाई बेहतरीन खेला है। फिर ansu fati and Raphinha को फ्रंट लाइन में ऐड किया गया था भाई दोनों को, तो दोनों ने गोल मारे हैं एंड बेहतरीन। I think Ansu Fati हमने जो एक क्या बोलते हैं कि उससे एक जो कंप्लेंट थी लास्ट मैच में, I think थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बूस्ट उसको भी मिला होगा, तो उसने भी बेहतरीन खेला है। Raphinha भी as always has been brilliant भाई एंड I think उसका भी गोल आने से I think उसका भी कॉन्फिडेंस बढ़ा है। तो I think Dembele, Raphinha and Fati का गोल आने से I think एक पॉजिटिव वो बारसा का इस मैच से वो ले सकते हैं कि तीनों के गोल आने से थोड़ा सा उन दोनों तीनों का कॉन्फिडेंस भी बढ़ा है एंड I think मोर हम उससे एक्सपेक्ट करते हैं and they have to improve their effectiveness guys. मतलब हमारे जो फ्रंट लाइन है उसकी जो इफेक्टिवनेस है उसकी तो मतलब क्या ही बोले, वर्स्ट है भाई इस पूरे मतलब I think league में जिस तरह से ये लोग चांसेस मिस करते हैं, क्योंकि बथेरे चांसेस मिलते हैं लेकिन भाई इतना इजीली चांसेस मिस करते हैं। उसके अलावा बैक लाइन में मार्कस अलोंसो को मौका दिया गया था एंड भाई वो जो तीसरा गोल पड़ा और उसने जो भाई फिजिकलिटी से हारा, I think we have to मतलब जावी चाहे कुछ भी बोले जाए, चाहे हमारी जो भी फाइनेंशियल सिचुएशन हो, लेकिन मार्कस अलोंसो आपको 2-3 मैच अच्छा कर दे इसका मतलब ये नहीं कि आप उसको कॉन्ट्रैक्ट रिन्यूअल दे दो। मेरे तो मतलब समझ से परे कि किस तरह से आप Marcos Alonso, Sergio Roberto, Busquets इन सबको अभी भी कॉन्ट्रैक्ट रिन्यूअल देना चाहते हो। I understand financial situation critical है, लेकिन we have to move on guys, we have to move on भाई। आपको फ्यूचर की ओर देखना है, ना कि मतलब आपको पीछे ही देखते रहना है। And I think we have to take decision. मतलब इस तरह के अगर थर्ड डिवीजन की टीम के सामने अगर आप एक्स्ट्रा टाइम में जाके जीत रहे हो तो आपकी वो वहाँ पे मतलब इनइफेक्टिवनेस और जो भी बोलिए आपका लैक ऑफ कॉन्सेंट्रेशन या फिर आपकी डिसओरिएंटेड मतलब प्लेइंग स्टाइल या जो भी बोले सब कुछ आपका वहाँ पे एक्सपोज हो गया और ये क्लियरली दिखाता है कि we have to work more and मतलब काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट का अभी भी स्कोप है बारसा की, जो फ्लूइडनेस हम देखते हैं वो अभी भी नहीं है। तो overall I am really disappointed by performance, लेकिन मतलब विन आ गया तो कोई नहीं, चलो नेक्स्ट राउंड में और नेक्स्ट मैच एटलेटिको मैड्रिड के सामने, तो वो भी हमें एक ध्यान में रखना पड़ेगा, लेवांडोव्स्की भी नहीं होगा, तो let's see कि नेक्स्ट मैच में किस तरह से जावी की टीम परफॉर्मेंस करती है। बाकी ओवरऑल परफॉर्मेंस उसमें कोई डाउट नहीं है, आप एक आध दो पॉजिटिव ले सकते हो, pablo torre का पॉजिटिव या फिर Araujo एंड कुंडे की जिस तरह से पार्टनरशिप बनी वो, या फिर ansu fati Dembele Raphinha के गोल्स, तो ये थोड़े से पॉजिटिव है। बाकी ओवरऑल आप देखिए तो सब कुछ मतलब आप देखिए गेम डेफिनेटली बारसा ने डोमिनेट किया था सब कुछ है, लेकिन भाई जिस तरह से वो लोग जैसे ही गोल मारने लगे फिर भाई एंड टू एंड गेम चलने लगा था, फिर बारसा का डोमिनेट वहाँ पे खत्म हो गया था। तो that's it from my side guys, I think Barca has to improve on lot of the areas and let's see कि जावी किस तरह से इस टीम को और भी ज़्यादा इंप्रूव करके रखता है। तो thank you very much for watching this video guys. Till then guys, take care, bye bye, Visca Barca.